सब्सक्राइब करिए Mr. Techy को और बेल आइकन को दबाइए मेरी वीडियोस को देखने के लिए सबसे पहले।
सत श्री अकाल दोस्तों, मेरा नाम है गुरप्रीत सिंह और आप देख रहे हो Mr. Techy. दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ Nokia 7 Plus का battery charging test और एक कंपैरिजन बाकी चार फोन्स के साथ। एक है oppo f7, दूसरा है Lenovo K8 Note, तीसरा है Infinix Hot S3 और लास्ट डिवाइस है Redmi Note 5 Pro। यहाँ पर मेरे पास स्टॉप वॉच के लिए है Honor 7X। अगर हम बात करें इन पांचों फोन में लगी बैटरी साइज की, तो oppo f7 के अंदर लगी है 3600 मिली एम्पियर की बैटरी, Nokia 7 Plus में लगी है 3800 मिली एम्पियर की बैटरी, Lenovo K8 Note के अंदर लगी है 4000 मिली एम्पियर की बैटरी, Infinix Hot S3 में भी 4000 मिली एम्पियर की बैटरी लगी है और सेम Redmi Note 5 Pro में भी 4000 मिली एम्पियर की बैटरी लगी है। दोस्तों oppo f7 के जो चार्जर की आउटपुट रेटिंग है वो है 5 वोल्ट 2 एम्पियर की और Nokia 7 Plus के जो चार्जर की आउटपुट रेटिंग है वो है 5 वोल्ट 2.5 एम्पियर की। और दोस्तों Lenovo K8 Note के जो चार्जर की आउटपुट रेटिंग है वो है 5 वोल्ट 3 एम्पियर की और Infinix Hot S3 के जो चार्जर की आउटपुट रेटिंग है वो है 5 वोल्ट 2 एम्पियर की। तो चलिए दोस्तों टेस्ट की तरफ बढ़ते हैं। पांचों के पांचों फोन जो हैं वो पूरे स्विच ऑफ हैं, तो चलिए अब टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। Let me start stopwatch and power button also. तो दोस्तों अब हम पांच मिनट बाद आके सारे फोन्स को जो है वो स्विच ऑन कर देंगे, क्योंकि जब भी हम फोन्स को चार्ज करते हैं हम उन्हें स्विच ऑफ नहीं रखते। यहाँ पर दोस्तों 9 मिनट हो जाते हैं स्टॉप वॉच के अंदर। तो चलिए पहले सारे फोन्स को स्विच ऑन कर देते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों 12 मिनट के अंदर oppo f7 जो चार्ज होता है वो है 11%, Nokia 7 Plus 18% charge हो जाता है, Lenovo K8 Note charge होता है 8%, Infinix Hot S3 जो चार्ज हुआ है वो है 10% और Redmi Note 5 Pro जो चार्ज होता है वो है 12%। तो दोस्तों अब नेक्स्ट एक घंटे बाद आके देखते हैं कि कितनी बैटरी चार्ज हो जाती है सारे फोन्स के अंदर। तो दोस्तों एक घंटा पूरा हो जाता है स्टॉप वॉच के अंदर। तो चलिए चेक कर लेते हैं कि पांचों फोन्स अभी कितना परसेंट चार्ज हुए हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो oppo f7 एक घंटे के अंदर चार्ज होता है 59%, Nokia 7 Plus जो चार्ज होता है वो है 66%, Lenovo K8 Note charge जो होता है वो है 47% और Infinix Hot S3 charge होता है 49% और Redmi Note 5 Pro जो चार्ज हुआ है वो है 57%। यहाँ पर दोस्तों सबसे अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है Nokia 7 Plus की। एक घंटे के अंदर 67% फोन चार्ज हो जाता है। तो चलिए अब नेक्स्ट दो घंटे बाद आके देखते हैं कि कौन सा फोन कितना चार्ज हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर दो घंटे पूरे हो जाते हैं स्टॉप वॉच के अंदर। तो चलिए देख लेते हैं कि दो घंटे के अंदर सारे फोन्स कितना परसेंट चार्ज हुए हैं। तो दोस्तों दो घंटे के अंदर OPPO F7 charge होता है 95%, Nokia 7 Plus charge हो जाता है 98%, Lenovo K8 Note charge होता है 77% और Infinix Hot S3 charge होता है 90% और यहाँ पर Redmi Note 5 Pro जो चार्ज होता है वो है 96%। दोस्तों बीच में क्या हुआ था, Nokia 7 Plus हीट हो गया था, तो इसके ऊपर एक नोटिफिकेशन आ गई थी कि आपकी बैटरी की जो चार्जिंग लिमिट है वो रीच हो चुकी है, तो फोन को पहले कूल टेम्परेचर तक लाइए तब जाके चार्जिंग स्टार्ट होगी। तो हो सकता है दोस्तों Nokia 7 Plus के अंदर कुछ टाइम के लिए बैटरी चार्जिंग स्टॉप हो गई हो। दोस्तों यहाँ पर Redmi Note 5 Pro बहुत ज्यादा ही अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है। 4000 मिली एम्पियर की बैटरी और 5 वोल्ट 2 एम्पियर के चार्जर के साथ 96% चार्ज है और Oppo F7 3800 mAh की बैटरी और 5 वोल्ट 2 एम्पियर के चार्जर के साथ 95% चार्ज है। तो दोस्तों अब टेस्ट को कंटिन्यू रखते हैं और यहाँ पर देखते हैं कि Nokia 7 Plus को कितना टाइम लगता है पूरा 100% होने में और Oppo F7 और Redmi Note 5 Pro में से कौन सा फोन सबसे पहले चार्ज होगा। तो दोस्तों दो घंटे 11 मिनट के अंदर Nokia 7 Plus जो है वो पूरा 100% चार्ज हो जाता है। तो अब यहाँ पर चार डिवाइस रह जाता है हमारे पास। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो Redmi Note 5 Pro अभी 98% पे है और Oppo F7 जो है वो 97% पे है। तो अब दोस्तों इन दोनों में से देखते हैं कि कौन सा फोन कितनी देर के अंदर चार्ज होता है। तो दोस्तों फाइनली आप देख सकते हो Redmi Note 5 Pro जो है पूरा 100% हो जाता है दो घंटे 19 मिनट के अंदर। तो दोस्तों अब टेस्ट को कंटिन्यू रखते हैं और देखते हैं Oppo F7 कितना टाइम लेता है पूरा 100% होने में।
तो दोस्तों यहाँ पर दो घंटे तैंतीस मिनट के अंदर oppo F7 पूरा 100% चार्ज हो जाता है। अब हमारे पास सिर्फ दो डिवाइस रह जाते हैं, Lenovo K8 Note और Infinix Hot S3। उनमें देख लेते हैं अभी कितनी बैटरी चार्ज हो चुकी है। तो दोस्तों 98% चार्ज हो जाता है Infinix Hot S3 और Lenovo K8 Note charge होता है 92%। अब दोस्तों टेस्ट को कंटिन्यू रखते हैं और देखते हैं कि Infinix Hot S3 को कितना टाइम लगता है 100% होने में। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो दो घंटे सैंतालीस मिनट के अंदर Infinix Hot S3 पूरा 100% चार्ज हो जाता है। अब हमारे पास सिर्फ लास्ट डिवाइस रह जाता है जो है Lenovo K8 Note, और Lenovo K8 Note के अंदर अभी 95% बैटरी चार्ज हो जाती है। तो दोस्तों अब टेस्ट को कंटिन्यू रखते हैं और देखते हैं Lenovo K8 Note कितना और टाइम लेता है पूरा 100% होने में। तो दोस्तों तीन घंटे 25 मिनट के अंदर Lenovo K8 Note पूरा 100% चार्ज हो जाता है। अब हमारा दोस्तों बैटरी चार्जिंग टेस्ट कंप्लीट हो जाता है। अगर मैं बात करूं यहाँ पर कौन सा फोन सबसे पहले चार्ज हुआ, वो था Nokia 7 Plus। दो घंटे 11 मिनट लिए थे 0 टू 100% के लिए, और उसके बाद चार्ज होता है Redmi Note 5 Pro। दो घंटे 19 मिनट लिए थे इसने, और उसके बाद चार्ज होता है Oppo F7 दो घंटे 33 मिनट लिए थे, और उसके बाद चार्ज हुआ Infinix Hot S3 दो घंटे सैंतालीस मिनट में, और लास्ट में चार्ज होता है Lenovo K8 Note तीन घंटे 25 मिनट के अंदर। यहाँ पर दोस्तों मुझे ये लग रहा था कि Lenovo K8 Note first या सेकंड तो आएगा ही, बट ऐसा नहीं होता है। दोस्तों Nokia 7 Plus सबसे जल्दी चार्ज होता है, ये होना भी चाहिए था क्योंकि इसके चार्जर की आउटपुट रेटिंग ज्यादा थी 5 वोल्ट 2.5 एम्पियर की। अठतीस सौ एम एच की बैटरी के साथ यह चार्ज होता है दो घंटे ग्यारह मिनट के अंदर। और यहाँ पर सबसे अच्छी परफॉर्मेंस में अगर मानूं तो वो थी Redmi Note 5 Pro की। 5 वोल्ट 2 एम्पियर के चार्जर के साथ ये फोन चार्ज होता है दो घंटे 19 मिनट के अंदर। ये थी video battery charging test of Nokia 7 Plus और एक कंपैरिजन बाकी चार फोन्स के साथ, Oppo F7, Lenovo K8 Note, Infinix Hot S3 और Redmi Note 5 Pro। दोस्तों बताएं वीडियो कैसा लगा। प्लीज यार अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है प्लीज लाइक बटन को दबाओ और हमारे चैनल Mr. Techy को बिना सब्सक्राइब किए तो प्लीज मत जाना।
और दोस्तों अगर आप कोई ऐसा और कंपैरिजन देखना चाहते हो तो उसको भी कमेंट सेक्शन के अंदर मेंशन करें। शेयर करिए दोस्तों जितना हो सकता है इस वीडियो को अगर आपको अच्छी लगती है। मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।
I want him everywhere, and if he's beside me, I know I need never care. But to love him is to want him everywhere, and if he's beside me, I know I need never care. But to love him is to want him everywhere, and if he's beside me, I know.